मुझे खुशी है कि वीरबाल दिवस अब अंतराश्ट्य स्तर पर भी बनाए जाने लगा है वीरबाल दिवस जिसको भारत में तो बहुत अच्छे तरीके से सेलिबरेट किया गया है उसी के साथ साथ दुनिया भर में भी बहुत जबर्दस तरीके से सेलिब्रेट किया गया है भारत को ट्रिब्यूट पेश किया गया है लगभग लगभग 22 से 25 मुमालिक ने इस इवेंट को बहुत अच्छे तरीके से सेलिब्रेट किया है वो आज मुदी जी की तारीफ कर रहे हैं वो अब ज, आब यह कहना शुरू हो गए कि जी हमें मोदी जी जैसा ही लीडर Jen चाहिए. मोधी है तो जी मुम्किन है। यह बात यहां पर भी कही जा के चारी है, केपे के में में कही जा रही है, के पज़ाब के लिए कि कही कि लोगों के दिलों में घर किया है कि सुरा सो पहचानिये जो लराई दीन के है पुर्जा पुर्जा कट मरे कभूना चाड़े के दोस्तों एस्पी नियूज 91 में आपका स्वागत है दोस्तों दोस्तों मैं आपको बता दू के एक घोशना हुई थी जिसमें 26 दिसंबर को वी वीरबाल दिवस के रूप में मनाने की घोशना हुई थी जिसमें की जो गुरु गोविन सिंग के सहीत उनके चार बेटे सहीत हुए थे उसमें उसे 26 दिसंबर को वीरबाल दिवस के रूप में दिल्ली के प्रगती मैदान में जो है बहुत से आयोजित किये गए जिसमें की प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी भी सामिल हुए और उन्होंने कहा कि यह जो हमारे इन वीरों की सहादत है उनकी सहादत को देखती हुए हमें इस अपने आप में मतलब एक कॉंफिडाइन्स आता है और एक सही बात है इसके साथ साथ अमेरिका बिटेन यूएई और ग और रुमधाम से बनाया गया। को यह जिए क्लिडियो क्लिफ divas के जो आपने क्लिफ में देखी यह उसी के साथ साथ दुनिया भर में भी बहुत जबर्दस तरीके से सेलिब्रेट किया गया है भारत को ट्रिब्यूट पेश किया गया है लगभग लगभग 22-25 मुमालिक ने इस इवेंट को बहुत अच्छे तरीके से सेलिब्रेट किया है जिसमें डुबई शामिल है सौधिया शामिल है, कतर शामिल है, यूएस शामिल है, यूके शामिल है, न्यूजलेंड शामिल है, अस्ट्रेलिया शामिल है, इस तरह की important हम मुमालिक शामिल है, international day की तरह इस event को मनाया गया है, celebrations की गई है, भाइब बढ़ते हैं, पाकिस्तानी अवाम की जानिब उन से पूछते हैं, कि अगर हम पाकिस्तानी किसी event की बात करते हैं, किसी occasion की बात करते हैं, तो हमें उस तरीके से prefer नहीं किया जाता, 14 अगस्त को हमारे जंडे को light up नहीं किया गया था, दुबई की जानिब से हमें कोई wish नहीं करता है, वहीं पर भारत के लिए proper पर celebration होती है, tribute पेश किये जाते हैं, salute पेश किये जाते हैं, दुबई के शेखों ने बहुत जबरदस तरीके से celebrate किया है, वीर बाल देविस, अगर हम अपने मुस्लिम मालिकी ही बात करते हैं, तो वो अभी हमारे लिए वीजास पर restriction लगाते हैं, वो कहते हैं, कि पाकिस्ता कम होती जारी है, और हम जिस मुलक से अलग हुएते हैं, उसके importance बढ़ती चली जारी है, इसमें देखें एक थोड़ा सा इसकी background है, कि इस जमाने में हम रह रहे हैं, इसलाम तो जो है ना, वो किसी रियास्ती हद बंदी पे यकीन नहीं रखता, ये तो अपनी आलम घीरियत यकीन रखता है, लेकिन इसके बावजूद कि आज मुसल्मान होते हुए भी दुनिया में 60-65 इसलामिक रियास्ते हैं, या उनको कहें कि जिन में मुसल्मान अक्सरियत में हैं, वो दुनिया के नक्षे पर मुझूद हैं, और हर एक ने अपने हवाले से पबंदी लगाई ह कोई बंदा, कोई दूसरा मुलक पासपोर्ट के बगार, वीजे के बगार उनके मुलक में एंटर नहीं हो सकता, यह इसलाम की जो अपनी स्पिरिट है, उसमें तो आलमगीरियत है, एक ही मुलक है, दुनिया में जो हैना, सारे का सारा जहान जो हैना, वो मुसल्म का है, इसल बिलकुल है, आपको पता है कि मुसल्म मुमालिक ने वीजा फ्री एंट्री जो है वो भारतियों के लिए की है, हमारे लिए तो वो करते ही नहीं है, अब यह कीज़ और है, जिसको आप पेशे नदर रखें, कि इन मुमालिक के लिए जो अपने आपको इसलामी मुमालिक किल तो बिलकुल इसी तरीके से मेरे जैसे और भी बहुत से लोग चाहे वो यूट्यूब चलाते हो, यूट्यूब ना चलाते हो, मेडिया से हो, मेडिया के बाहर हो, बलके आज मैं अगर आपको बताओं, तो के पी के जो के पाकिस्तान का एक प्रोविंस है, और बहुत कहना चाहिए कि वहाँ पे बहुत जादा लोग आपको ऐसे नहीं मिलेंगे जो बहुत पड़े लिखे हो या जिनको बहुत जादा नौलिज हो, वो तक जो है, वो आज मोदी जी की तारीफ कर रहे हैं, वो अब यह कहना शुरू हो गए हैं कि हमें मोदी जी जैसा ही लीडर चाह यह कई लोगों के दिलों में घर किया, मोदी जी ने अपने काम और अपने जो उनकी एक अपनी कंट्री को आगे लेके गए, उसको देखकर कई लोगों ने अपनी राय उनके बारे में बदली और लोगों को पता चला कि उनके बारे में कितनी गलत बातें जो थी वो पाकिस की पब्लिक आप कहती है कि हमें भी मोधी जी जैसा लीडर चाहिए उस तरह के रस्ते पे चल कर जो है वो लोगों ने ये बात करनी शुरू की साथ साथ डॉक्टर जेशंकर के बारे में तुम्हें आपको बताती ही रहती हूं डॉक्टर जेशंकर भी पाकिसान में बहुत फे मेंटी में तो मेजर गौरव के लिए बलोचिस्तान में पुतले तक जलाए जाते थे और कहा जाता था कि नहीं जी ये ये पाकिसान का दुश्मन है ये हमें पसंद नहीं है और इसके समगी बाते में जो गौरवारिया के बारे में की जाती थी लेकिन आज अगर आप उसी चले जाएं आप उसी के पी के में चले जाएं और आप सिंद में और दुसी जगा पे पाकिसान में चले जाएं चोटे सी चोटा अलाका अगर कहीं पे थोड़ा सा भी इंटरनेट चल रहा है अगर कहीं पे थोड़ा सा भी लोगों को मुबाइल इंटरनेट मिल रहा है तो लुट अगर किसी को देख रहे हैं तो वो मेज़र बारिया की वीडियो देख रहे हैं MAJOR साब जो कहरे हैं बिलकुल ठीक बात कह रहे हैं और यह एक टाकत होती है अपकी आपके एक समझ होती है जिसे आप अपने काम के जलिए जू है वो आगे तक पहुँचते हैं आप अपने काम के जरीए अपने आपको मनवाते हैं और यही चीज़ मैंने खास दोर पर इन दो लोगों के बीच में देखी है हालकि एक तो खेर आपके प्राइम मिनिस्टर है जो कि बहुत बड़ी पोस्ट पर है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूलिएगा साथ ही मैं आपको बता दू यदि आप चैनल पर नए है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओर पर सेलेक कर लिजएगा ताकि भविश्चे मम जैसे ही कोई वीडियो अफलोड करें उसका नोटिफिक्शन आप तक सबसे पहले पहुँझे तो दोस्तों वीडियो को अंतक्स देखने के लिए धन्यवाद